तो आज हम बात करेंगे कि क्रिस जेरिको ने भी कुछ कहा है जो एमजेएफ का जो भी कुछ चल रहा है एईडब्ल्यू में, उस सिचुएशन पे। क्या जॉनी गर्गानो अभी भी अपना रिटर्न वापस से डब्ल्यू में कर सकते हैं? जेक the snake Robert ने भी बताया जब ब्रायन डैनियलसन और ब्री बेला के घर पे एक बार चोरी हो रही थी तो उसमें ब्रायन डैनियलसन ने क्या करा? तो सिएम्पा भी जाना चाहते हैं हॉलीवुड में। अगली स्मैकडाउन के लिए भी क्या क्या मैचेस अभी तक ऑफिशियल हुए हैं और कैसे एईडब्ल्यू डिसाइड करेगी अपना न्यू एईडब्ल्यू वर्ल्ड चैंपियन जब हो गया CM Punk इंजर्ड। और क्या हमें इस बार दिखने वाला है रेसलमेनिया 39 में Bianca Belair versus Charlotte Flair का मैच। क्या इस SummerSlam में ट्रिपल थ्रेट मैच होने वाला है MJF versus Seth freaking Rollins versus Cody Rhodes. Dexter Lumis की भी फ़र्स्ट अपीयरेंस हो गई है कंफर्म्ड और टाई कॉन्टी और सैमी गवारा भी हो गया एंगेज। एनएक्सटी का next event NXT the Great American Bash की भी डेट आ गई है सामने। तो एनएक्सटी ग्रेट अमेरिकन बैश होने वाला है जुलाई फिफ्थ ट्यूसडे, मतलब इंडिया में वेडनेसडे जुलाई से। और अभी Bianca Belair ने कहा है कि उनके पास अभी बहुत कुछ है प्रूव करने के लिए और हमेशा वो स्ट्राइव करती है अपना बेस्ट वर्जन। उनकी जो रेप्यूटेशन हो जब भी वो रिंग में एंटर हो तो ये हो कि ये ये बहुत ही ग्रेट मैच होने वाला है। उनका नेक्स्ट स्टेप है आस्का और बेकी लिंच को बीट करना हेल इन अ सेल में जो कली है, और ये चीज वो पूरी कैरी करना चाहती है रेसलमेनिया 39 तक, जिसमें वो फेस करना चाहती है Charlotte Flair को इस बार, जो है फोर्थ हॉर्स वुमेन। रेसलमेनिया 37 में उन्हें साशा बैंक्स के अगेंस्ट भी एक बड़ा मैच मिला जो मेन इवेंट था रेसलमेनिया के नाइट वन का। और रेसलमेनिया 38 में उन्हें बेकी लिंच के अगेंस्ट भी मिल गया, जो दोनों मैच वो जीती। तो देखते हैं रेसलमेनिया 39 में उनको मैच मिलता है Charlotte Flair के अगेंस्ट के नहीं। और रायबैक ने अभी बताया कि र्यूमर है कि विंस मैकमैन लाना चाहते हैं एमजेएफ को, कराना चाहते हैं उनकी फ्यूड सेथ फ्रिकन रॉलिंस और कोडी रोड्स के अगेंस्ट, वो भी SummerSlam के लिए। और ये स्ट्रिक्टली रूमर है जो उनके सोर्सेज से उनके पास आया। तो मेरे हिसाब से ऐसा तो कुछ होने नहीं वाला कि एमजेएफ आ जाए WWE में इतने जल्दी आएँगे, तो मेरे हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट के बाद ही आएँगे 2024 में। वैसे अगर ये होता SummerSlam में MJF versus Cody Rhodes versus Seth freaking Rollins, तो एक बहुत ही कमाल की फ्यूड और एक कमाल का मैच भी हो सकता था SummerSlam के लिए। और अगले वीक के स्मैकडाउन के लिए जो भी अभी तक मैचेस ऑफिशियल हुए हैं वो है Ricochet versus Gunther intercontinental championship match. Lacey Evans अपना रिटर्न करेगी स्मैकडाउन में और डेब्यू होने वाला है first member of maximum male model का। जेक the snake Robert ने बताया कि एक बार ब्रायन डैनियलसन और ब्री बेला घर जा रहे थे अपनी शॉपिंग से, और तब दो चोर उनके हाउस में थे और ब्रायन डैनियलसन और ब्री बेला ने उन दोनों को देख लिया था और फिर वो चोर भागने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ब्रायन डैनियलसन ने एक बंदे को पकड़ लिया और उसको एक सबमिशन होल्ड में रखा जब तक पुलिस नहीं आ गई। और ये अभी न्यूज है कि जॉनी गर्गानो का अभी एक डोर ओपन है कि वो WWE में वापस आ सकते हैं। ये उन्हें रियलाइजेशन है कि यहाँ पे वो मनी तो बना सकते हैं और वो बहुत ज्यादा पुश नहीं हो सकते क्योंकि एनएक्सटी फोकस कर रही है यंगर टैलेंट में, और वो एक स्पॉट मेन रोस्टर में भी ले सकते हैं, लेकिन लगता नहीं कि WWE ज्यादा कुछ कर सकती है जॉनी गर्गानो का भी मेन रोस्टर में। तो देखते हैं आखिर कौन सी कंपनी में जाते हैं जॉनी गर्गानो। AEW में या WWE में, और वो अपीयर भी हुए थे थोड़े टाइम पहले सैमी गवारा के यूट्यूब चैनल में व्लॉग्स में। क्रिस जेरिको ने ट्विटर में डाला है कि AEW best professional wrestling company है। आज तक उन्हें जितने भी कंपनियों में काम करा है उससे, और टोनी खान बेस्ट बॉस है जिनके साथ भी आज तक क्रिस जेरिको ने बिजनेस करे। और अगर कुछ टैलेंट को फील होता है कि वो अंडर कंपनसेटेड मतलब लेस पेड हो रहे हैं, तो शायद वो इतने अच्छे नहीं है जितना वो सोचते हैं, और वो जा सकते हैं कहीं भी जहाँ वो जाना चाहते हैं, लेकिन वो वापस आएंगे बैक करते हुए इस कंपनी में। ये उन्होंने टारगेट जरूर एमजेएफ को ही करा होगा, क्योंकि उनकी स्टोरी लाइन या फिर जो भी रियल में चल रहा है एईडब्ल्यू के साथ वो यही सब चल रहा है। डेक्स्टर लूमिस का भी जो नॉन कम्पीट क्लॉज हो चुका है खत्म, तो जुलाई इलेवेंथ को वो आने वाले हैं ऑलवेज रेडी में। अभी तक उनके प्लान्स तो नहीं पता, लेकिन शायद वो रेडी भी है कम्पीट करने के लिए, ये एनडब्ल्यूए ने बताया। देखते हैं कौन होता है उनका ओपोनेंट ऑलवेज रेडी में, जो होने वाला है जून इलेवेंथ को। और टाई कॉन्टी और सैमी गवारा भी हो चुके हैं एंगेज, ये परसों वो हो चुके हैं एंगेज, जो फोटोज भी आई है आप सामने देख सकते हो, जिसमें वो एफिल टावर के सामने है। बाद में भी उनकी फोटोज आई है और जो भी आप देख सकते हो स्क्रीन पे। और जब CM Punk हो चुके हैं इंजर्ड, जो उन्होंने कल ही बताया एईडब्ल्यू रैम्पेज में, और वो रिलिंग्विश कर रहे हैं अपनी टाइटल जो वो डबल और नथिंग में ही जीते थे। तो इस थर्सडे एईडब्ल्यू डायनामाइट में होने वाला बैटल रॉयल, और जो जीतेगा वो बैटल रॉयल तो वो फेस करेगा जॉन मॉक्सली को मेन इवेंट में डायनामाइट के, और जो उनमें से जीतेगा वो फेस करेगा हिरोशी तानाहाशी से या फिर हिरोकी, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे को फेस करने वाले हैं Dominion in an eliminator match. Tony Khan ने बताया कि जॉन मॉक्सली को सीधा ही वो मैच मिल गया, क्योंकि जॉन मॉक्सली अकलौते रेसलर है एईडब्ल्यू जिसने सेवन प्लस सिंगल मैचेस लड़े और वो अनडिफीटेड है अभी तक डायनामाइट में, रैम्पेज में, बैटल ऑफ बेल्ट्स में और पेपर व्यू जैसे रेवोल्यूशन और डबल और नथिंग में। एंथनी ने डिफीट करे सेवन रेसलर्स को और वो अनडिफीटेड है, लेकिन जो मॉक्सली के ओपोनेंट्स वो हायर थे क्वालिटी में एज कंपेयर टू जो एंथनी के ओपोनेंट्स थे, इसलिए जॉन मॉक्सली को पहले ही एईडब्ल्यू का डायनामाइट का मेन इवेंट मिल गया जिसमें वो लड़ेंगे जो भी बैटल रॉयल का होगा विनर। और डेव मेल्जर ने बताया कि अभी तक जितने भी एईडब्ल्यू स्टार्स थे और जो टॉप लेवल के स्टार्स भी थे, अभी तक बात नहीं कर रहे थे कि वो एईडब्ल्यू से WWE में मूव कर लेंगे, और कुछ लोग ये भी इंडिकेट कर रहे थे कि वो कभी भी लीव नहीं करेंगे एईडब्ल्यू की जो न्यू डायरेक्शन थी एनएक्सटी में, तो वो उसमें अपना फ्यूचर नहीं देखते थे, क्योंकि एनएक्सटी बहुत ही यंगर टैलेंट पे फोकस कर रही है। लेकिन जो अब सक्सेस आया कोडी रोड्स का एईडब्ल्यू से वापस से WWE में आने में, प्लस वो ज्यादा मनी अर्न करते हैं अब एईडब्ल्यू के कंपैरेटिवली, तो उस चीज ने बहुत सबका माइंड चेंज हो गया है। फ्यूचर में कोई आता है एईडब्ल्यू से WWE में जो पहले WWE में रह चुका है कि नहीं। तो मासो सीएम्पा ने कहा है कि वो जरूर ट्राई करना चाहते हैं एक मूवी एक दिन, कि उनके हिसाब से ये बहुत ही फन आइडिया है कि आप एक कमिट होते हो एक रोल पे और एक स्टोरी बताते हो जिससे दूसरे पीपल के इमोशन अटैच होते हैं, और ये देखते हैं कि कुछ पीपल हैप्पी होते हैं कुछ सैड, तो ये साइकोलॉजी उन्हें बहुत पसंद है, इसलिए वो चाहते हैं कि वो एक मूवी बनाए। देखते हैं वो कभी हॉलीवुड में जाते हैं फ्यूचर में कि नहीं। स्मैकडाउन के बाद जो दो मैचेस अनाउंस हुए हेल इन अ सेल के लिए, वो हुआ SmackDown women's championship Ronda Rousey versus Natalya और Madcap Moss versus Happy Corbin no DQ match. ये दो अभी तक और मैचेस कंफर्म हुए हैं हेल इन अ सेल के लिए। बाकी मैचेस में भी सिर्फ एक ही हेल इन अ सेल मैच है, Cody Rhodes versus Seth freaking Rollins.
I will run, I will climb, I will soar.